तो वहां पे हम पहुच गये हैं बहुत बजा आ गया यह आप देख सकते हो बोड है और अभे आम यहां पे रुख जाएंगे तो आज हम जाने वाले है बेड़ द्वार का जो अभी रिसेंट में है शुदर्शन शिद्यू का उटकर हुआ है वो देखने के लिए आपको भी दिखाएंगे बने रहेगा हमारे एक नए वीडियो में तो अभी हम आ गये हैं जामनगार द्वार का आएवे पे यहां से 75 किलोमेटर होता है बेड़ द्वार का अभी बज़े हैं 10 बज़ के 44 मिनिट और हम निकल गये हैं बेड़ द्वार का के और यहां पे बैठे खुश बीच में जाना हैं परवंदार द्वार का I amor यहां से हमरे लना है नहीं आूज बोलना है अब हम निकलके हैं द्वार का के लिए ईस पहलद वार का जाएंगे कर बेड़ा का और बीचमे आता है श्यॉराच पूर एओं जाना है श्युरादत्पूर पर दिखाएंगे आपक तो अभी हम आगे है पोरबंदार द्वार का आएवे पे यहां से अमें जाना है राइट शाइड जाना है अभी और यह है जामनगर द्वार का आएवे और अभी हम आगे है कोश्चन आवे है जो द्वार का सोमनाद भावनगर तक जाता है वो आएवे पर रागे है और यहां से द्वारका होता है 26 किलोमेटर 26 किलोमेटर यहां से द्वारका पड़ता है और हमें द्वारका से आगे जाना है बेट द्वारका और बेट द्वारका द्वारका से होता है 35 किलोमेटर और यहां पर एक टोलना का पड़ता है आगे अभी आएगा एक देट किलोमेटर के और अगर हम जामनगर से आते हैं, तो आगे जो जामनगर द्वार काई हुए है। वहाँ पे लिंबड़ी से राइट साइड आप जाते हो तो दोलना का निया आते हो, 13 क्मेमेटर नजदिक भी पड़ता है। तो वहाँ से भी आप द्वार का जा सकते हो। ज्यादातर लोग ह यह हैं ओखा मड़ी का सजारा देखिए पवंचक की दिखाई देगी बहुत ज्यादा तो दोस्तों यह है वोटल कवी राज को देखिए ऊंफ़ा मड़ी में आई हुई है वहां पर हम थोड़ा काम था तो भी निप्ट्दा आया और अभी हम वापस से गाड़ीमें आ गए और निकल पड़े है द्वारका के और द्वारका से में जाना है शिवरतपूर शिवरतपूर और बाद में जाएंगे बेड़ द्वारका के और क्योंकि बेड़ द्वारका पाच बज़े जशन होते है और यहां पर पहले थी दूसरी डोल थे और यहां पर निकल ली है देखो आपर नहीं लगाने थिन इसले देखो यह दिंग्लेबन दिखा दे रहा है वो लगाई है दूसरी अभी सो रही है जग जाएंगी तब आपको दिखाएंगे बाद में देखो भी तो सो रही है बहुत अच्छी है द्वारका यहां से होता है 22 किलो मेटर अभी 25 मिनिट का रास्ता है द्वारका पहुच जाएंगे और उसके बाद वहां पे थोड़ा काम निप्टा के जाना है पेट द्वारका टायरेक बेट द्वारका और बीच में अगर सीवराजपूर जाएंगे तो आपको दिखाएंग इसलिए हम साइद सीवराजपूर जाएंगे तो शीवराजपूर आपको दिखाएंगे कैसा है और अगर आप द्वारका आते हो दो शीवराजपूर जरूर जाना क्योंकि बहुत लक्सदिब आपको लगेगा इसलिए आपको एक बार ज़रूर जाना ओर आपे कैसा है यह किसा आता जो भी यह बी दिखो एह हे ऑ खामड़े बिच आपको दिखा हैं अतलेता होगा यहां से में जो यह बीग कैसा हैं यहां पर बाहत बढ़िया है तो भी दिखाएंगे तो वह निक्ता के हफित बज़े है एक और अभी हम जाएंगे अब सिवराजपोर क्योंकि यह बहुत जेर हो पही है तो बेट दौर का बाद में जाएंगे तीन चार बज़े यहां से फुरा दौरा दौर का में काम था तो वह निक्ता लिया है और पूरा करके अभी हम जा रह यहां से आम जा सकते हैं रुपमने मंदिर और यह सारे बाद निकलते हैं और यह सारे बंदेर अरिया कहलाता है यहां सब लोग माची मारिकन्य के लिए बहुत दूर दूर तक जाते हैं बोट पीजी का जरे से यह यहां पे पीजी का दिये रहा है आपको बोट तो यह है भीमराणा मोगल मा का जन्मस्थान यहां से यह रास्ता है न वह जाता है ओखा और ओखा से पहले ही सत्रा सोला कि मोगल मा का जन्मस्थान भीमराणा बहुत बढ़िया स्थान है वहां पे आप जा सकते हैं आपको दिखाते हैं अभी अभी अब जा रहा है ऐसा चाहिता है बहुत अंदर नहीं है तोड़ा ही है यहां से आप जा सकते हैं एक मुगल मा का वो स्थान है वो भाव नगर में है एक कब्रा उकत्ष में है, और तीसरा है, वो मुझे बता नहीं है, वहाँ पे भी है, यहाँ पे थोड़े परस्तों के पहले, थोड़े बस पहले हम आये थे तब, भी कुछ नहीं था, लेकिन अब तो बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा हो गया है, तो आट को दिखाएंगे, हम पहले भी आ चुके हैं यहां पर, अजिए थोड़े बेस अर्सी से ओच्णा इक आ 관심ist को जाए है, यहाँ आ यहाँ पे, अभी उसको चाहें जाएंदा आकए होगा, यहाँ आए थे यहां पे, दोसमें जाहाँ देउ दोस्के, पीक्त्र प्क्रणा अंडूश पेरिते हैं देख सकते हैं, वो है मोगल माँ के पिता जी, यहां पहर है, उसकी बहुत बढ़ी हमोते है, वो है मोगल माँ के पिता जी, यह है एंट्रेगे, मंदिर में जाने का नहीं जाने का नहीं है यहैं मोगल मां का जन्वहण फान, मॊगल माँ जन्वह कर जोड़कोंए उतरवाना से द्ट दुंभाना से दर्शन करके सीवरात बॊरॉण जा रहा है जाएंगे और सुराधपुर का नजर आपको दिखाएंगे बज़े दो बज़ ऑद के 22 चुले और सुराधपुर के लिए निकल गए हैं मीनी गोवा की तरह के लाता है, बहुत सारी राइडे भी आप कर सकते हैं, बहुत कम दाम में कर सकते हैं, जो थोड़े टेम पहले बन थी, लेकिन अभी थोड़े, अभी रिसेंटली ही सब राइडे स्टार्ट हो गई ऐसा जानतर ही हमें मिली है, तो जिखाएंगे अगर स्ट स्टार्ट हो गई हो तो उसका प्राइड भी आपको जिखाएंगे, और मिलते हैं शिवराजपूर, देखो यहां पे गाड़ी कर दी हमें, हमने पार्क और यह है शिवराजपूर, बहुत सारा नियाब बन गया है, यहां पे, हो, मोबाइल पड़ो रहा है, मुपी दियो, क है है सीमें, कर दो पहा है भी सेंटों हो था यहां प्राइड शिवराजपूर, वर करने फॉराजपूर बन गया है, यह बहुत सब्सक्वराजपूरूर been गए है, बहुत शारा यहां पे श्टॉल बन गए है, पहला नहीं जाए defa, एसा को यहां फुत पहता है ? ही हमक सारा बहुत मज़ा आता है, हम कई बार तिन चार्शार गंटे नहीं हुए, आज कपड़े नहीं दाए है दूसरे तो इसलिए अज नहीं दाएगी देखो यह स्विवराजपूर है, यहां पर बहुत सारी राइड है, इसी तरह आप इतने सरा ओटर स्वोट है लाओ भी कर सकते हैं, देखो बंदाना राइट्स, पर दक राइट्स, माउस राइड, आइसलेंड टूर, वह सब कर सकते हैं, और बहुत सारे स्टॉल भी है यहां और अंदर आप देख चुकते हो, महुत सारी बोट पर दीख रही है, ऐसा कि नजा रहा है, सिवराजपूर का, देख सकते हैं यह देख सकते हो, बहुत बढ़िया और पीच यहां पर दिखाए दे रहा है, और शुरुवाद हो चुकी है, प्रीज की, यहां से हम जाने वाले हैं, प्रीज पर यहां से दिखाए दे रहा है, एको, यहां से प्रीज थोड़ा थोड़ा दिखाए दे रहा है, तो वहां प कोई टिकेट नहीं है वह वहां जाके आपको दिखाएंगे तो दोस्तों देख सकते हो आप हम पहुच गये है सुदर्शन प्रीच उजगाटन थोड़े टैम पहले हमारे प्रधान मंतरी मोधी साहब ने किया था तो वहां पहुच गये है देखो यह नजारा अब देख सकते ह हो कोई भी टिकेट नहीं है यहां पर कोई भी टिकेट यहां पर नहीं है तो आप ऐसे यह सकते हो और यहां पर है चल के जाने के लिए गेले दी और यह देख सकते हो बहुत बढ़िया मोर पीच यह सुदरसन बीच का कुछ ऐसा न जा रहा अब लेक्स ते हो यह अच्छा सा मोर पीच भी आप दिखाएं देख सकते हो यहां पे थोड़ा रूक के फोटो खीच घाटे थोड़ा फोटो खीच वाएंगे एक अद्रील भी शूट करेंगे तो रूपते हैं यहां पर और फोटो बड़ना किचते हैं तो यहां पर ने कर यह हमारी गड़ी पार्क और यह खुसी और उसके ममी और यहां पे कुछ ऐसा पेंटिंग है और यह है शुदर्संड बीच आप देख सकते हो ऐसा कुछ नजा रहा है कफी विल्स आपने यहां पे जेखी होगी यहां कुछ है नजा रहा है कर दोस्तों अभी हम पहुच गए है सुदर्शन ब्रीच यह भारत का सबसे लंबा डाई किलोमेटर लंबा सीगनेचर बीच जो भारत का सबसे लंबा सुदर्शन ब्रीच है वो इसका उद्गाटन प्रदानमंत्री मोदी जी ने 24 जनवरी को किया हुआ था अभी हम पहुच गए है वहां पर और यह ब्रीच है वह ओखा को बेटवारका से जोड़ता है पहले आप यहां पर देख सकते हो यह बोंट है ना वहां से हमें जाना परता था बोंट में अभी वह तो साइद बंदी हो गया है यहां पर कोई जिखाइनी दे रहे हैं सब लो कोई आपको टिकिट नहीं लेनी पड़ती है और फ्री ओफ कोष्ट हमें जाना पड़ता है वहां पर आपको पार्किंग करना है वर उस मंदिर के लिए और रिक्सा में जाना पड़ता है तो वहां पर दिखाएंगे आओ दिखाते हैं हम कुछ समंदर का नजारा यहां पर स तेमदर का नज़रा देखने के लिए लोग ऐसे रिल शुट करते हैं और यह वहां पे है जेटी आपको दिखाते हैं प्पोड़ा जूम करके देखो यहां है यह जेटी यह वाला जेटी है वहां से पहले लोग खरी बोत में जाते थे बेड़ द्रवार का यहां पर यहां पर rätt表ी कि हम सब बॉत blossoms क्या भाइ। लंग वानचय पंचया यहां से अशुदर संपया देख शकर लोग यहां से जाते हैं समंदर का नजारा देख रहे हैं अभी क्या खोसी बिन डर लगता है अपको कि अधर लगे हैं कि अधर लोग यहां पर रिल्स शूट कर रहे हैं पोट भी यहां पर खीच पार है क्योंकि यहां से बहुत बढ़िया नजार आता है अधर पीछ ना उसका और अभी देखो अभी काम भी चलो है तो यहां पे लोग रूप रूप के फोटो रिल्स शूट करते हैं क्योंकि वन साइड चालो है वो साइड चालो है यहां पर बंद इसलिए यहां पर कोई बहिकल भी आपको नहीं दिखाई देंगे इसलिए यहां प्याराम शूट कर सकते हैं लोग तो है यह है most famous place यहां से सब लोग सेल फिखिते देखो यहां पर सब लोग सेल फिखिते हैं फोटो खिचवाते हैं यहां पर रुक रुक के ही फोटो खिचवाते हैं क्योंकि यहां से बहुत बढ़िया व्यू आता है सब लोग यहां से ही फोटो खिचवाते हैं तो हमने भी बहुत सारे फोटो खिचवाते हैं तो हमने भी बहुत सारे फोटो खिचवाते हैं और अभी हम निकल गए हैं आगे बहुत सारे लोग जगा जगा पे फोटो खिचवाते हैं क्योंकि यह बहुत सारे यह जो बीच में दो है ना वही पे ही लोग ज्यादा दर फोटो किछवाते हैं क्योंकि यही है में फैमस प्लेसिस यहां पहें खुसाबन और यहां पहें बहुत सारी गाटिया लोग यहां पे ही फोटो किछवाते हैं और यह है श्रिदर्शन ब्रीज आप देख सकते हों यह है कुछ ऐसा नजा रहा बहुत बढ़िया केमल प्रीज यहां पे इसी तरह लोग सेल्फी फोटो किछवा रहे हैं अभी नाइट का व्यू भी आपको दिखाएंगे तूंकि हम रुकने वाले हैं नाइट तक आपको व्यू दिखाने के लिए तब तक हम दर्शन करकर करकर के वापस आ जाएंगे कि देखो बहुत सारे लोग यहां पे रुक रुक के फोटो किछवाते हैं है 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 कि एसा कुछ है न जा रहा है और बहुत सारे पेड़ और छोड़ छोड़ बहुत सेरे स्वरी बहुत सारे छोड़ हैं डाय किल्वेटर लंबा शिकनल से ब्रीच पहली बार हम भी यहां प्याया है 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 यहां पे खुच सीवेंट और उसकी मुम्मी है यहां पे होता है पूरा ब्रीच पहले अदा गंटा वहां पे फेरी बोट में लगता था अभी देखो दो तिन मिनिट भी नहीं हुए है और हम पहुच गए है बेड़ द्वार का कि वहां से जाना होगा यहां पे है पार्किंग साइद फियो कोष्ट है किसी तरह का चार्ज यहां पे नहीं लगता है लेकिन यहां से मंदीर जाने के लिए हमें देना पड़ेगा चार्ज क्योंकि रिक्सा में जाना पड़ेगा जाना पड़ा यह पड़ता है इसले यहां से हम पार्किंग में जाएंगे बाद में जाएंगे ही और देखोm बहुत सारी गाड्या यहां पर पढ़ी है । प्रॉर्या ऐसे जाने परियों ऑग्ड़ा ए इस प्रीवेत स्या चेह में जाना और दिल्सा में अब जाना भर का यहां से जाना हृत ऑप धूखन वापस discussions यहां से कितना होता है किटनों थाया है आई थे किटनों थाय मंदिर अचाहिए अच्छ आप अच्छ दोग चल के भी जाते हैं मारसो आले ने जाहिए तो जो यह दिखाए जरा ना तब यहां से दिला दे रहा है वो दर्संप्रीट यहां से अंदर को नहीं जाने देते हैं अंदर नहीं जाएंगे अंदर नहीं जाने देते हैं मंदिर अभी नहीं खुला मंदिर नहीं खुला मंदिर नहीं खुला मंदिर नहीं खुला मंदिर यहां से कुछ ऐसा दिखता है नजारा अधिए यहां से और यहां हम चल के जा रहे हैं तुसी बेन क्या कानूडा बन रहे हैं तुसी बेन तो देखो अधिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया यहां से सुदर्शन से तुका ऐसा व्यू आ रहा है बहुत बढ़िया यह पार्किंग है कोई जामबम नहीं है बहुत बढ़िया और की बैसा नहीं लगता है यहां पे पार्किंग को पैसा नहीं लगता है तुका एक बात्रेवाला एक शाम के साथ और कुछ नजारे आप देख सकते हैं संसेट होने वाला है और सुधर्शन शेत्व का नजारा आपको दिखाएंगे सांज का यह देखो राज तो साइद हो जाएगी या नहीं हो जाएगे पता ने अभी हम रुकने वाले हैं यहाँ पर जब तक रुकने देते हैं लेकिन यह संसेट का कुछ नजारा अलग है बहुत बजा आ गया यह आप देख सकते हो बोर्ड है और अभी हम यहाँ पर रुक जाएंगे जब श्याम डलेगी तब हम जाएंगे तब तक हम रुके रहेंगे अभी हम आपको दिखा रहे हैं यह श्याम का नजारा कुस ऐसा सुरह जल नहीं वाला है यह अजारा यह देखने के लिए उपसित होए तक हम पर यह जाय रहा है और यहां पर है बोट्टेंग कोई भी नहीं जा रहा है बोट में यह देखो यह नजारे और यह यह बोट्ट का सुरह जारा नजारा एट भी चल हो गए है अभी वह दूस्की लेट चालो होगी यहां पर लोग सेल्थी फोटो रिल्स आदी वगेरा खीच रहे हैं बहुत सारे लोग यहां पर दिखाए दे रहे हैं अभी दोस्तों हो गई हैं शाम और ऐसा कुछ नजारा है सुदर्संद प्रीज का आप देख सकते हो बहुत बढ़ी हो और एक बात बता दो यहां पर जो वॉक्वे हैं उसमें चोटे-चोटे स्पीकर लगे हुए उसमें बास्वरी बजरी तो उसका भी आप मजा लीजेगा और एचा ऐसा कुछ है नजारा सुदर्शन शेतू का काफी लोग यहां पर सेल्फी खीच रहे हैं रेल्स बना रह है तो दोस्तों एक बात आपको दिखाना चाहता हूँ यह दिखो यह स्पिकर है अगर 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 सुना आपने बहुत बढ़िया म्यूजिक बज़ रहा है भी कि जाक अगर सकारे अगर अगरिया म्यूजिक गवान्स प्राइब कारा सुना के लाईपने के लेख सेल्फी सेल्फार के लेख स्वना अगर की लूज़ी खीक है अगर बवाना झाल चाहता है झाल झाल रात और राच बच गे है नौट रहे मारे घर हैं नौट अज़ प्रफियन सो गई है हम खाना खाने रूप गए थे अभी बजय तो मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक बने रहे गया हमरे साथ अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्स्रेब कर देना और बेल आइकन को जरूर दबा देना मिलते हैं अगले नई वीडियो के साथ त अब तक बाइ